हलो एप्रिवन इस वीडियो के अंदर हम कंडिशन फाइंड करेंगे मेंक्स में इस्चार्ज की इन दा केस ऑप बॉयलड रॉट ठीक है तो सबसे वहले डिस्चार्ज हम समझते हैं डिस्चार्ज का मतलब यहां मास फ्लो रेट से मास फ्लो रेट को मैं सो कर सकता हूं एम रिवल्स फ्लो राइण हम मेंक्स अडिस चार्ज की बात कर रहे हैं किसका मेंंटिश्चार्ज यहां पर बात करें हैं फ्लुग ऐसस तो जो डेंसीटी निए करें और यह करेंगे और यह क्या है एरिया अफ दी चिमनी और यह रिप्जेंट करेगा बैलोसिटी ओफ फ्लुग एस ठीक है तो मैं इसको शोगर देता हूं वी अब हमने जब नेचुरल ड्रॉट का फॉर्मुला केल्कुलेट किया था तो उसमें बैलोसिटी ओफ फ्लुग यह भी है वेलोसिटी ओफ फ्लुग एस इस आती है रूट टू जी ऐस एफ ठीक है जिसमें अचेफ करता है एंचेफ करता है आपका डॉर्टि इंट्रम्स ओफ हाइट ओफ फ्लुग एस ठीक हैचेफ इकवल्स है नेच्छल ड्रॉट इनटम्स ओफ फ्लू गैसिस न्टम् Hite of Flue Gases ती और Height of Flue Gases को Calculate करने के लिए हमने फॉर्मूला Drive करें तो HF जो हम Pressure Drog find out करते हैं in terms of Height of Flue Gases उसके लिए हमने formula drive किया हुगा है तो formula क्या है HF equals H bracket M M upon M plus 1 into TG upon TA minus of 1 यह पिछला मेने derivation करा है उसमें बताया है जिसमें edge के represent करता है चिमनी के head को represent करता है M के represent करता है mass of air per kg of fuel मतलब 1 kg fuel को burn करने के लिए कितने mass की जरुवाता है वो M represent करता है TG के represent करता है TG represent करता है temperature of flu gases और TA के represent करता है temperature of fresh air जो atmospheric air आ रहेगा ठीक है और इसी तरह हम rho F की बात करें तो जो P equals MRT formula होता है ठीक है तो यहां से आप देखेंगे जो इसको हम B को इदर बेज़े देते हो RT को इदर बेज़े तो P upon RT equals क्या हो जाएगा M upon V ठीक है और M upon V के represent करता है M upon V के होता है density जो density equals क्या जागा P upon RT ठीक है लेकिन हम यहां पर density किसका नहीं करना है fluguses का तो temperature भी किसका होगा fluguses और pressure किसमे constant है pressure के atmospheric pressure लेकर चलते हैं ठीक है अब यह जो values हैं इन सारी values को जो यहां पर values आई हुई है जैसे value density की value है ठीक है और आपका hf की value है यह सारी values हम put up कर देते हैं कहां पर है यह hf की value हम इसमें value city value put up कर देते हैं पहले तो देखिए क्या आएगा तो इसमें कुछ इस तरह से आएगा कि वीएफ वीएफ एककोल्स क्या हो जाएगा वीएफ एककोल्स हो जाएगा रूट टू जी और hf की value put up कर देते हैं तो यह क्या हो जाएगा capital h capital h के represent करता अब इसमें बताया है आपको height of chimney m upon m plus 1 into tg upon ta minus of 1 यह आ गया अब यह सारी values हम इस formula put up कर देते हैं तो m dot equals क्या जाएगा m dot equals आप e value put up पर तो rho f क्या होगा p atmospheric pressure जिसकी constant value है upon r tf tf नहीं बोलू मैं इसको tg लिख देता हूँ क्योंकि हमने जो flu gas का temperature क्या लिया है tg लिया है ठीक है तो यह r tg और bracket के अंदर आपका आ जाएगा यह हो गया into a area भी लिख देते हैं यहाँ पर into value तो rho f into a और vf की value तो vf की value क्या जाएगा root 2g h और bracket के अंदर आ जाएगा आपका m यह सेम लिख दूँगा मैं इसमें value put up कर रहा है तो rho f की जाएगा पी अपॉन rtg into area की जाएगा और vf की जाएगा अपॉन हार टीजी और ब्रेकेट में 2g h इसको भाल ले ले रहा हूं और अंदर आप ब्रेकेट में क्या बचेगा अंदर बचेगा तो m dot equals क्या जाएगा p a upon r into root 2g h अब इसका अंदर multiply करें तो यह क्या जाएगा m upon यह अंदर जाएगा तो obviously square में हो जाएगा क्योंकि रूट में न तो यह अंदर जाएगा तो square में हो जाएगा तो m upon m plus 1 into अभी इसको अंदर जाएगा तो tg square नीचे आएगा tg इसको नीचे आएगा तो tg से यह cancel out हो जाएगा मैं लिख देता हूँ है आप तो tg upon ta into tg square minus 1 upon tg square इसको further एक और step लिख देता हूँ है आप तो यह क्या जाएगा आपका पी अब देखिए यह pressure constant है area constant है height of chimney constant है और यह gas constant है इसकी value constant है तो यह पूरा क्या हो जाए constant को represent करेगा तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ c अब bracket के अंदर क्या जाएगा अब bracket के अंदर अपने देख लेते हैं bracket के अंदर आ जाएगा m upon m plus 1 अब इसको further solve कर होई तो यह tg से इदर square चला जाएगा तो यहाँ पर क्या बच्चे का है into one upon ta into tg minus one upon tg square ठीक है यह बचा अब इसमें आप देखेंगे maximum discharge condition निकालने है ठीक है तो maximum discharge condition निकालने के लिए आप क्या करेंगे इसमें देखेंगे यह तो constant है इसके लाबाब मास देखेंगे यह क्या है mass of air required per kg of fuel है ना मतलब एक kilogram fuel को बन करने के लिए कितना air चाहिए यह भी constant है यह तो इसमें बैरी क्या हो रहा है तीजी बैरी हो रहा है तो हम क्या करेंगे इस expression को differentiate कर देंगे with respect to pg मैं इसको differentiate करता हूँ यहां पर लग देंगे हम डी कि हैं अपॉन डी टीजी टीजी के रिस्पेक्ट ने डिफ्रेंशिट कर रहा है तो differentiate करेंगे तो यह तो सी हो गया सीग तो constant रहेगा ठीक है अब सी अब यह रूट में है यह पूरा differentiate करेंगे तो रूट का जागा बन वाई टू रूट का मतलब बन वाई टू होता है और यह फिर अब ब्रेकेट में वही सेम आ जागा और एंली स्थेट में वाण पूरा और यहां पर लाइगा मायनस का बन भाई टू यह इसंप्ली क्या है यही किया है हमने की जो expression होता है न अआ आपका जैसे मुझे X C power N का differentiation करना है तो इसका differentiation क्या होता है N X N minus 1 तो उस तरह से हमने इसको solve कर दिया है अब यह आ गया है लेकिन इसको पूरे को हमने एक माना है अब फिर इसको individually भी करना पड़ेगा तो individually करेंगे तो इसका क्या जाएगा into multiply तो आपका M upon M plus 1 जिटेटेश आगा है अब यहाँ पर इसका करेंगे तो माइनस बन आ जाएगा इधर पर और यहाँ पर क्या जाएगा वन अपन यह से में इस इस अब डिफेरेंशी सनाल जरूए तो वान अपन TG square upon T minus इसका करेंगे तो यहाँ पर पहुंच जाएगा तो माइनस टू अपन क्यों इसका TG square का मतलब TG power minus 2 तो माइनस टू पर पहुंच जाए और यहाँ पर आ जागा TG का cube ठीक है इसको मैं थोड़ा से और सही से लिप देता हूं यहाँ जाएगा C into 1 1 upon 2 और इधर क्या आएगा आपका यह सब उसके साथ चल ला है ने DM upon TG तो C into 1 upon 2 आ गया ठीक है इसके साथ आप क्या कर सकते हैं यह पूरा लग देंगे तो M upon M plus 1 into 1 upon TG into TA minus TG square to the power minus 1 upon 2 multiplied by minus M upon M plus 1 into 1 upon TG square into TA और यह minus minus क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा तो प्लस 2 upon TG का Q ठीक है और जब इसको डिफरेंट करें मेंग्जियों कंडिशन के लिए का करना पड़ेगा DM dot upon DTG इक्वल्स क्या जाएगा 0 यह मेंग्जियों को ले लेता हूं यहां पर क्या जाएगा यह TG upon TA यह आप मैं दूसरे तरह से इसको बोलता हूं मैं one upon TG square को बाहर ले लेता हूं तो one upon TG square को बाहर लोंगा इसमें क्या बचेगा M upon M plus 1 और यहां पर TG upon TA मैनस बना जाएगा यह किसका formula आगा यह formula आगया आपका draw in terms of hot flu gases ठीक है तो इसकी value 0 नहीं हो सकती है इसका मतलब यह जो term है इसकी value आपका 0 नहीं हो सकती है it can't be equals to 0 इसका मतलब यह वाला जो term होगा इसकी value किसके equal होगी 0 के equal होगी यह logic आपको समय वाया है क्योंकि यह 1 upon TG square में बाहर लिखा लेता है यहां पर टीजी स्कॉर बाहर निकाले टीजी भी 0 नहीं हो सकता है तो वन अपन टीजी स्कॉर में बाहर निकालों तो यहां पर क्या बचेंग है M upon M plus 1 multiplied by और यहां TG upon TA बचेगा minus 1 बचेगा यह फिर जो formula आएगा यह किसका आएगा draw in terms of column of flu gases जिसकी value 0 नहीं हो सकती है तो इसकी value इस term की value 0 नहीं होगी तो इसका मतलब इस term की value 0 होगी क्योंकि इन दौनों का जो multiplication है वो किसके बरावर आना चाहिए 0 का बरावर आना चाहिए तो इसका मतलब यहां पर minus M upon M plus 1 into 1 upon TG square TA plus 2 upon TG cube equals क्या जाएगा जिए इसको further solve करते हैं इसको मैं further solve करूंगा तो यह किस तरह से आजाएगा minus M यह पूरे term minus M upon M plus 1 into 1 upon यह आपका TG square into TA equals आजाएगा minus 2 upon TG cube ठीक है तो यहां से square से यह cube चला जाएगा तो यहां पर फिर आप देखेंगे TG और यह minus से minus cancel out जाएगा तो TG equals कितना जाएगा यह इस तरफ चला जाएगा और यह सारी value इस तरफ है तो TG equals आजाएगा 2 और यह क्या M plus 1 upon M ओके और इंटू टी तो यह कुछ मैं थोड़ा से को सही से लग देता हूं तो TG equals क्या आपका 2 T A multiplied by M plus 1 upon M यह आपको equation आगे तो यह condition जब होगी तो आपका discharge क्या होगा maximum आएगा थोड़ा से यह इसको फर्दर स्वाल करें तो कुछ इस तरह से आप इसकी value आजाएगी आपको यह आजाएगा TG upon T A equal आजाएगा आपका TG upon T equals 2 M plus 1 upon M अब हम ने जो ड्रॉट के formula drive किये हैं उन ड्रॉट के formula में क्या करते हैं इन values को put up करके देखते हैं तो maximum condition आजाएगी अब जैसे for example हम water के terms में निकाना है तो water के समने कैसे calculate किया है HW equals 353 H bracket 1 upon T A minus M plus 1 upon M और multiplied by TG upon T A sorry यह इस तरह से नहीं है यह 1 upon T A अब हम क्या करते हैं M plus 1 upon M की value यहां से put up पर सकते हैं तो M plus 1 upon M की value क्या जाएगी यह value आईगी आपकी M plus 1 upon M यह equal आजाएगा आपका TG upon 2 T A तो हम HW की value put up करें तो HW maximum तो यह आजाएगा 353 H और bracket 1 upon T A minus ठीक है अब माइनस में M plus 1 upon M की value पर देते हैं इसकी value क्या है TG upon 2 T A TG upon 2 T A और multiplied by upon TG तो TG से TG cancel out हो जाएगा तो TG से TG क्या होगा cancel out हो जाएगा तो इसका जो value आएगा वो कुछ इस तरह से आएगा 353 H है ना और यह दर क्या बचाएगा वान अपॉन T A minus ठीक है वान अपॉन टू टीक है तो इसको आप further solve करना चाहें तो further भी solve पर सकते हैं तो यहाँ जाएगा 353 H into इसको solve कर होगे तो वन अपॉन टीए और यहाँ माइनस बन अपॉन टू टीए तो यह क्या बच्छे का वान अपॉन टू टीए इस मैंसे इसको माइनस करें सिंपल मेहता है तो इसको यह 353 है ठीक है 353 को टू से डिवाइड करें तो 353 डिवाइड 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 वाइड सुरी हो शीट इसकी वैल्यू है वह कुछ चाह जाएगी 176.5 176.5 ओके अपॉन टी ती यह आगे डॉट इन टर्म्स ऑब वाटर मैग्जिम कंडिशन यह आगे ऐसी आप होट फ्लू गैसे के लिए निकाल सकते हैं होट फ्लू गैसे के टम्स अगे मैं कल्कूलेट कर देता हूं होट फ्लू गैसे के टम्स फॉर्मिला क्या आए था है एच एफ एकोल्स एच ब्रेकिट एम अपॉन एंटू टी अपॉन टी ए माइनस ऑ वान ठीक है तो एम अपॉन एम प्लस वन इसकी वैल्यू यह देखें इसकी वैल्यू क्या है इसकी वैल्यू उल्टा जाएगा एम अपॉन एम प्लस वन यहां से क्या जाएगा आपका टू टी ए अपॉन टी जी तो यह बैल्यू मैं पुट अप कर देता हूं तो एच अपॉन टी ए अपॉन टी जी मल्टिप्लाइड वाई टी जी अपॉन टी माइनस वान ठीक है तो टीजी से टीजी कैंसल आउट होगे टीए से टीए कैंसल आउट होगे यह आ जागा एच टू माइनस वान तो इसमें एच एफ मैक्स एक कोल्स के जाए कैपिटल है इसका मतलब मैक्सियों डिश्चारज कंडिशने केस में जो हॉट फ्लू गैसिस का कॉलम होगा उसकी हाइट चिमनी के हाइट के बराबर होगी तो थैंक्यू